ओटीटी पर एक ब्रिटिश फ़िल्म रिलीज़ हुई है, जिसका नाम है the ministry of ungentlemanly warfare. एक एक्शन पीरियड ड्रामा फ़िल्म है, जहाँ पे आपको लीड रोल में हेनरी केविल नज़र में आएँगे। तो क्या ये फ़िल्म आपको पसंद आती है या नहीं, ये जानने के लिए आप ये वीडियो में शुरुआत से लेकर अंत तक बने रहिए। फ़िल्म की कहानी की अगर हम बात करें तो कहानी सेट है 1941 में, वर्ल्ड वॉर टू चल रहा है। नाजी मतलब कि जर्मनी की जो सेना है वो पूरी दुनिया में अपना वर्चस्व फैलाने में कामयाब हो रही है और उसके दूसरे ही तरफ़ यूनाइटेड किंगडम हर जगह फेल होता हुआ नज़र में आ रहा है। ऐसे में वो लोग एक प्लान बनाते हैं और नाजी की जो नेवल शिप है, जहाँ पे उनके सारे हथियार रखे जाते हैं, उसको डिस्ट्रॉय करने का काम एक इन चार लोगों को दिया जाता है। तो ऐसे में क्या वो अपने मिशन में कामयाब हो पाते हैं या नहीं, ये जानने के लिए आपको पूरी फ़िल्म देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों, इस फ़िल्म का रिव्यू मैं आपके लिए एक लाइन में करना चाहूँ तो मैं इतना ही कहूँगा कि फ़िल्म सच में इंटरेस्टिंग थी। फ़िल्म देखने में सच में मज़ा आ रहा था। पर्सनली मुझे वर्ल्ड वॉर वाली फ़िल्में देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि वहाँ के जो सीन होते हैं, वहाँ की जो राजनीति होती है, वहाँ पे किस तरीके से फ़िल्मों में हमें दिखाया जाता है, वो देखने में मुझे सच में इंटरेस्टिंग लगता था। और बहुत समय से मुझे इसके ऊपर पढ़ने की भी इच्छा होती है, फ़िल्म देखने की इच्छा होती है। तो जब भी कोई वर्ल्ड वॉर वाली फ़िल्म आती है तो मुझे देखने में सबसे ज़्यादा मज़ा आता है। और इस फ़िल्म में जिस प्रकार से प्लानिंग प्लॉटिंग की गई है, जिस प्रकार की कहानी लिखी गई है, शुरुआत से लेकर अंत तक आपको बिठाने में कामयाब रहती है। फ़िल्म देखने में बिल्कुल भी बोरिंग नहीं लगती, इंटरेस्ट आपको आ ही जाता है। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो हेनरी केविल की तो क्या ही बात करना, वो जिस फ़िल्म में होते हैं देखने में मज़ा आ जाता है और पूरी फ़िल्म में ऐसा ही लगता है कि यार वो पूरी फ़िल्म को लीड कर रहे हैं। इस फ़िल्म में भी इनके अलावा जितने भी कैरेक्टर दिखाए गए हैं वो भी ज़बरदस्त थे, देखने में मज़ा आ रहा था और एक उत्सुकता, एक टेंशन जो भी फ़िल्म में दिखाया गया है वो हम महसूस कर सकते हैं। तो फ़िल्म में सभी का परफॉर्मेंस लाजवाब था। फ़िल्म के डायरेक्शन की अगर हम बात करें तो डायरेक्शन और प्रोडक्शन, इन दो क्वालिटी को देखकर हम बोल सकते हैं कि फ़िल्म में पैसा लगाया गया है। जिस प्रकार से पीरियड के जो सीन दिखाए गए हैं वो सच में अमेजिंग थे। जिस प्रकार से समंदर के सीन दिखाए गए हैं, नाजी सैनिकों के चीज़ दिखाई गई है, वो सच में लाजवाब थी, देखने में मज़ा आ रहा था। बस एक ही चीज़ मुझे जो खटकी है कि नाजी जो सैनिक थे वो बहुत ही क्रूर थे, उनको बहुत ही शातिर भी थे, तो वो इस तरीके से आसानी से चंगुल में फंस जाए ऐसे तो नहीं होंगे। तो फिल्म मुझे एक तरफा ही लग रही थी, क्योंकि नाजी सैनिकों के हिसाब से ये फिल्म नहीं दिखाई गई है। तो फिल्म और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती, सच्ची घटना पे आधारित होती तो और ज़्यादा मज़ा आता। हालांकि इस फिल्म को सच्ची घटना पे आधारित तो बोल रहे हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा फिक्शन उन्होंने जोड़ के रखा है। तो अगर आपको एक इंटरेस्टिंग सी फिल्म देखनी है, वर्ल्ड वॉर के ऊपर फिल्म देखनी है, उन बीच में क्या हुआ था, यूनाइटेड किंगडम और नाजी के बीच में क्या हुआ था, अगर ये चीज़ आपको जानना है तो ये फिल्म आपको amazon prime video पर हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगी और इसकी जो हिंदी डबिंग है वो भी बेहतर की गई है। इस फिल्म की जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास है। मैं इस फिल्म को दूंगा seven out of ten stars. आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।